हेलो फ्रेंट नमस्कार बेस्ट रेसीपी में आपका बहुत पहुत स्वागात है तो गड़मी का सेजन आ गया है बहुत सारे बहुत गड़मी परने लगे और इसमें ठंठना पीने का मन करता है तो आज हमने एक नया सरवात लेके आया है तो अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये तो प्लीज सस्क्राइब कर लेजिए और बेल आइकन दबा कर प्रेस करको जो हरे वीडियो आपको मिलती गए तो चलिए हम वीडियो को स्टाट करते हैं तो यहां पर हमने सत्व ले लिए तो चाना का सत्व ले लिए आप कोई भी सत्व ल तो लगवम हमने 100 ग्रम सत्तु लिया अस्वाद अनुसार हमने नमक डाल लिये इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम थोड़ा सा गूल बनाएकर तयार करेंगे सरवत बनाएंगे इसका हम सत्तु का लसी बनाएंगे यहां पर हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाल पाने डाल पर इसको हम दलगटनी की मदद से इसको हम मिक्स कर लें। दलगटनी के मदद से बहुत अच्छे तरह से मिक्स हो जाता है इसी तरह भी मिक्स करिएगा स्वत्तू तो यहां पर हमने आईस ले लिए जित बढ़त कर तुप्रा हम ले लिए आइस इसमें थोड़ा थ से पी सकते हैं तो आपको यहां पर हमने ले लिए हैं जल्जीरा तो थोड़ा से हमने स्वात के लिए जल्जीरा डाल दे रहे हैं बहुत अच्छा क्रिवर आता है और इसमें हम थोड़ा थोड़ा कला निमग डाल देगें तो थोड़ा साम कला निमग भी डाल दे हैं और यहा पर हमने थोरा सा निम्बू निचोड के डाल दे रहे हैं इससे इतना अच्छा स्वाद लगता है इसका सक्तू का पीने का तो इस तरह से बना के पी सकते हैं आपको सुबह में पीलीजीगा तो आपको तीन घंटा तक बिल्कूल आपको एनर्जी बना हुआ रहेगा हिल्दी भी रहता है स्वास्त भी सही रहता है और पेट भी सही रहता है तो सुबह में जरूर एक लास चन्ना का सत्तू इस तरह से बना के पीजीए और आप लोग अगर मिर्ची डाल के पीना पसांद है कच्छी में हरी मिर्च तो डाल के पी सकते हैं या आपको मिठी सत्तू पीना है तो मीठे सत्तू भी पी सकते हैं तो किसी तरहका सत्तू सुबें बना कर जरूविट ट्राइब कि determiner निख动 पर केसि लगते हिर्ण निखांस हो और मेरे तरीके से पराई करें लिछा हिा मेरे बुह बहुट पसंद पर इसे लगत हो अच्छे लगते हो कमेंट करना मत भुलिगा बाय।